हेलो फ्रेंज वेलके बेक टू मैं चैनल जाइका कैसे हैं आप सब मैं मुश्वगुफ्ता और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाले हूं बहुत ही आसान और जट पर तरीके से बनने वाले पेठी के लड़ो की रेसिपी तो चलिए बनाना शुरू करते हूं पेठे के लड़ो बनाने के लिए हमें चाहिए पेठा यहाँ पर मैंने सूखा वाला पेठा लिया है पेठे बहुत से तरीके के आते हैं लेकिन हमें लड़ो बनाने के लिए सूखा पेठा लेना है नारियल का बुरादा इसके साथ ही लेना है टूटी फुरूटी के लिए अब सबसे पहले हमें पेठे को ग्रेट करना है यानि कि कद्दू कस करना है इसके लिए मैंने एक बाउल लिया है कि अब हम पेठे को कद्दू कस करेंगे कि इसी तरह पेठे के सारे पीसिस को कद्दू कस कर लेंगे देखिए हमने पेठी को कद्दू कस कर लिया है अब इसे हम बाइंड करेंगे नारिल के बुरादे के साथ तो मैंने यहाँ पर दो टेपलिस्पून नारिल का बुरादा डाल दिया है इसे क्या होगा यह पेठी की मिक्सचर को एक बाइंडिंग देगा मैं यहाँ पर चीनी एड़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि पेठा आलरीटी बहुत मीठा होता है अची तरह मिक्स करेंगे देखिए अब हमारा पेठी की लड़ो का मिक्सचर रड़ी हो गया है अब हम इसके बनाएंगे लड़ो लड़ो का साइस आप अपने हिसाब से रख सकते हैं छोटा या बड़ा देखिए इस तरीके से अब हम इसे कोट करेंगे नारिल के पुराते के साथ और इसी तरह सारे लड़ो बनाकर तयार कर लेंगे लीजी अब हमारे चट पर पेठी के लड़ो बनकर तयार हैं अब हम इसे गार्णिश करेंगे टूटी फ्रूटी के साथ कर दो